हेलो hsbte के सभी स्टूडेंट, जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा था, जो आपसे रिलेटेड कोई भी अपडेट हो या फिर आप सभी स्टूडेंट की कोई भी प्रॉब्लम जिसका सोल्यूशन अगर आप लोगों को आपके फट से नहीं पता चलता है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram group का लिंक और साथ साथ पर्सनल WhatsApp number भी डला है, जहां आप सभी स्टूडेंट अपनी सारी प्रॉब्लम, या वो आपके एग्जाम से रिलेटेड हो, आपके पेपर पैटर्न से रिलेटेड हो, आपके डेट शीट से रिलेटेड हो, या कोई और भी प्रॉब्लम आप सभी स्टूडेंट तक आती है, तो आप सभी स्टूडेंट से मेरा पर्सनली रिक्वेस्ट है आप मेरे से शेयर करें और उससे रिलेटेड जो भी जेन्युइन सोल्यूशन होगा, जैसा भी तक मैं रखता आया हूँ, आगे भी आप सभी स्टूडेंट तक पहुँचाने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूँगा। और अभी की जो हमारी वीडियो है, जैसे कि पिछले मैं कई दिनों से देख रहा था, जो काफ़ी सारे हमारे स्टूडेंट हैं, या वो सिविल के, मैकेनिकल के, इलेक्ट्रिकल के, कंप्यूटर साइंस के, इलेक्ट्रॉनिक्स के या ऑटोमोबाइल्स के भी, जो सर हमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करिए, तो इस सबसे रिलेटेड मैंने वीडियो लाया है। तो पहले तो मैं आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा जो आप इस वीडियो को कंप्लीटली देखें और साथ साथ नेक्स्ट सभी आने वाली वीडियो के लिए आप Civil World को फॉलो करते रहे। और जो भी स्टूडेंट हमारे अगर अभी फर्स्ट सेमेस्टर में या फिर आप किसी भी ब्रांच के हो, civil, mechanical, electrical, electronics, automobiles, तो आप सभी स्टूडेंट से related target batch batch start है। तो जिन भी स्टूडेंट को टारगेट बैच रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो WhatsApp number दे रखा है, उसके माध्यम से आप कांटेक्ट कर सकते हो। और साथ साथ सिविल के थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर का ये लास्ट बैच है टारगेट, तो जिन भी बच्चों को ज्वाइन करना है आप लोग इजीली पता करके ज्वाइन कर लीजिएगा। तो आपका जो अपडेट है, जैसे कि अक्सर आप लोगों के मेरे पास क्वेश्चन आए जो सर civil engineering के बच्चों का फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए पहले तो आप ये समझो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्या। कई सारे स्टूडेंट को ऐसा लगता है जो देखो अगर मुझे बुक से ही क्वेश्चन देना रहता तो मैं कह देता हाँ भाई कोई सा बुक ले आता और मैं कहता यहाँ खोल के बैठ जाता, ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो, पेपर आ जाएगा। ऐसा नहीं है। मेरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने का मतलब ये है जो अगर मैंने इस बोर्ड के ऊपर बीस क्वेश्चन लिख दिया तो उस बीस का मतलब है कम से कम पंद्रह क्वेश्चन पेपर में आने चाहिए, तब उस क्वेश्चन को हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहेंगे। ये थोड़ी ना मैं आके आपको पूरा कॉलेज की तरह लेक्चर ले जो हाँ भाई फ्लूइड में ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी करना है, ये चैप्टर भी करना, ऐसे करना, तो उसे इंपॉर्टेंट नहीं कहते। उसे तो कह दिए हाँ भाई चलो भाई सारा बुक ही कर लो, आपका पेपर निकल जाएगा। और मैं आपको एक बात पहले ही बता दूं, आप किसी भी ब्रांच के स्टूडेंट रहो, बशर्ते इस चैनल का नाम Civil World है, मैं आपको क्लियरली बताता हूं, लेकिन इस सेमेस्टर की मैं आपको बात कर रहा हूं जो आपका अभी थर्ड का, फिफ्थ का और जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट है, हर ब्रांच के एक एक पेपर जो आप वो आप सिलेक्ट करिएगा। मैं एक बार पोलिंग करवा लूंगा, या मेरे को व्हाट्सएप के माध्यम से करवाना हो, Telegram group के माध्यम से करवाना हो, या यूट्यूब के माध्यम से करवाना हो, और जिस पे सबसे ज़्यादा वोट आएंगे, मतलब जो सबसे हार्ड पेपर आप बताओगे, या किसी भी ब्रांच को, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, कंप्यूटर साइंस है, सिविल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, उस एक पेपर का मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करवाऊंगा। और मेरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करने का मतलब ये है, जो ऐसा नहीं है जो मैं आपको बताऊंगा बेटा पूरा बुक ही कर लो ना, मैंने आपको आके बस यही ये टॉपिक बताना है, बेटा इस टॉपिक से पेपर आएगा, इस टॉपिक से आएगा, इस टॉपिक से आएगा, इस टॉपिक से ये क्वेश्चन आएगा, और आप उस क्वेश्चन को करके जाइएगा। और मेरी गारंटी रही, अगर मैंने वो वीडियो डाल दिया यूट्यूब पे तो हंड्रेड परसेंट है क्वेश्चन उससे बाहर नहीं जाएगा। और जो स्टूडेंट अभी सिविल ब्रांच के, मैं कई सारे बच्चों को देखता हूँ थर्ड सेमेस्टर फिफ्थ सेमेस्टर के, स्पेशली सिविल वालों की बात कर रहा हूँ, जब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात आती है तो वो लोग बड़े एक्टिव हो जाएंगे। अदर ब्रांच के स्टूडेंट का क्या है, ना तो थर्ड का क्लासेज है ना फिफ्थ का है, तो उन बच्चों की मैं मजबूरी समझ सकता हूँ। लेकिन सिविल वाले कुछ ऐसे स्टूडेंट भी है, मैंने देखा है, जब कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात आए तो सबसे पहले सर मुझे ज्वाइन कर दो, कोई फ्री क्लासेस की बात आए सर सबसे पहले मुझे ज्वाइन कर दो। और अभी टारगेट बैच की बात आ रही, सब सोए हैं, सबको ऐसा लग रहा है अरे यार कोई बात नहीं सर है, कोई दिक्कत नहीं, एग्जाम से एक दिन पहले हमें वैसे फ्री पढ़ा के पास कर। बेटा मेरा कहना ये नहीं है आप फ्री क्लासेस ज्वाइन करो, मुझे कोई दिक्कत नहीं, आप कहीं भी पढ़ो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब अभी क्लासेज है आपका टारगेट बैच और तब अगर आप ज्वाइन नहीं कर रहे हो और इस उम्मीद में आप बैठे हो जो सर का जब कोई ऐसा इंपॉर्टेंट वीडियो आएगा तो हम उसे करके एग्जाम पास कर लेंगे, तो अब की बार मैं आप लोगों के लिए भी सिर्फ एक ही सब्जेक्ट का प्रोवाइड करवाऊंगा। अब आप सेलेक्ट करके बता देना जो किसका प्रोवाइड करवाना है। और जो स्टूडेंट हमारे टारगेट बैच में है सिविल वाले, आपको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। जो रेगुलर बैच के हैं आपको घबराने की जरूरत नहीं है। मेरी गारंटी है मैं नोट से एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाऊंगा। अगर साठ नंबर का पेपर है ना, मैं बता रहा हूं साठों के साठों उसी से आने, hsbte वाले कितना भी कुछ कर ले। मैंने आपको आज से लगभग बीस दिन पहले बताया था जो आपका पेपर बीस तारीख से होगा, जाके देखिए। कई सारे स्टूडेंट अरे सर तो ऐसे कह रहे सर प्रूफ दो, ये दो, वो दो। हर बातों की बच्चे प्रूफ नहीं होती, कुछ बातें भरोसा पे भी होता है। तो आपने देखा पेपर आ गया। अब मैं जो आपको जिस डेट पे रिजल्ट बोलूं, देखना रिजल्ट भी उसी डेट को आएगा। और जो मैं आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करूं, या आप किसी भी ब्रांच के हो, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, सीएस या ऑटोमोबाइल्स, बेटा मेरी गारंटी है जिस सब्जेक्ट का मैं आपको प्रोवाइड करूं उससे बाहर एक क्वेश्चन मत करना। और पेपर ना निकले फिर आप मुझे बता देना सर आपने वैसा बताया था और ऐसा पेपर नहीं आया। हंड्रेड परसेंट सेम टू सेम ही आएगा। तो इसलिए जो भी स्टूडेंट अभी फर्स्ट सेमेस्टर के, थर्ड सेमेस्टर के और फिफ्थ सेमेस्टर के हैं, तो मैंने आपको बता दिया जो जब तक अभी पहले क्या है hsbte वाले को क्वेश्चन बनाने दो, क्वेश्चन बनने के बाद प्रिंट होने दो, प्रिंट होने के बाद मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा। अभी बता दूंगा तो आपको क्या लगता है सिर्फ आप ही वीडियो को देख रहे हो, इस उम्मीद में मत रहो। डिपार्टमेंट में बैठा हुआ हर एक शख्स है ना, hsbte की बात कर रहा हूं, Haryana state board of technical education, हमारी हर कामों पे कहते हैं एकदम बारीकी से नजर रखते हैं, जो थोड़ा सा फॉल्ट हो फिर हम इसे बताएं। और इस चैनल से मैं आप लोगों को बता दूं स्पेशली उन लोगों का भी बेटा भला हो रहा है जो हमें देखना बिल्कुल पसंद नहीं करते, या वो कुछ कॉलेज के स्टाफ हो और एक दो परसेंट स्टूडेंट भी है, लेकिन उससे हमें ज़्यादा कोई खास फर्क पड़ता नहीं है। किसी का भला हो रहा है वो भी वेट कर रहे हैं सर कब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो डाले, और कुछ टीचरों को भी रहता है जो डालो कोई बात नहीं। तो ये सारा अपडेट है। लेकिन मेरा कहना ये है जो भी बच्चे मैकेनिकल वाले हैं आप मुझे बता देना आपका फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर का सबसे हार्डेस्ट सब्जेक्ट क्या है, वही उसी का मैं आपको एक सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा। और ये प्रोवाइड करूंगा एग्जाम से दो से तीन दिन पहले, और इतने ही क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा ताकि अगर आपका साठ नंबर का पेपर है तो साठ में से पैंतीस नंबर आ जाए। बस बेटा मैं अभी आपको बता देता हूं, इससे ज्यादा की उम्मीद मत करना। अगर यार दो दिन पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर मान लो सोम का टॉपिक बता गया और सोम का पेपर परसों है, आज मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो डाल दी, मैंने आपको बीस क्वेश्चन बताया, एक दिन में क्या आपसे बीस क्वेश्चन किए नहीं जाएगा, फिर तो शर्म की बात है भाई।
नेक्स्ट जो है बच्चे, जो भी हमारे इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट है, आपका भी तो फर्स्ट सेमेस्टर का तो बैच चल ही रहा है, फर्स्ट का तो सबका चल रहा है टारगेट बैच, जिनको भी ज्वाइन होना है फटाफट जाके ज्वाइन हो जाइए। और थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के जो भी बच्चे, घबराने की बात नहीं है, एक पेपर आपका, एक पेपर आपका। अब आप सेलेक्ट करके बताना कौन सा हार्डेस्ट पेपर है, उसी पेपर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। नेक्स्ट फिर आपके जो भी स्टूडेंट हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स के हैं, मैंने आपको बता दिया फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ आप सेलेक्ट करके बताओ इसमें कौन से क्वेश्चन का इंपॉर्टेंट बताना है, मैं पोलिंग करवा लूंगा, जिस पे सबसे ज्यादा वोट पड़ेगा उसी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया जाएगा एग्जाम से तीन दिन पहले। नेक्स्ट जो आपका है सीएस वाले, जो कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के हैं, आपका भी same topic. And other branch के जो भी हमारे स्टूडेंट है, मैं आप सभी स्टूडेंट को बता दूं, घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है जब तक मैं हूं। जो भी आपका अपडेट है या फिर जो भी मैं आपको क्वेश्चन करवाऊं, आप लोग देख रहे हो सारे अपडेट बिल्कुल रियल जा रहे हैं। यहां तक कि जो पेपर बताऊंगा वो भी बिल्कुल रियल जाएगा, या वो आप फिजिक्स की बात करो, आप मैथ की बात करो, आप केमिस्ट्री की बात करो, आप किसी भी सब्जेक्ट की बात कर लो, जब तक मुझे ये ना पता चल जाए जो बोर्ड वालों ने पेपर प्रिंट नहीं करवा लिया, तब तक मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड नहीं करवाऊंगा। प्रिंट होने दो, देन उसके बाद आप देख लेना क्या होता है, कैसे होता है। तो यही सारा अपडेट है, इसलिए मैं आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट कर रहा हूं, जो अगर आपका diploma Haryana state board of technical education से चल रहा है तो आप स्पेशली Civil World को भी फॉलो करते रहे, ताकि सारे अपडेट आपको टाइम से पहले मिलता रहे। और जिन भी बच्चों को टारगेट बैच ज्वाइन करना है या फिर वो फर्स्ट ईयर के किसी भी ब्रांच के हो, स्टार्ट है, और सेकंड और थर्ड ईयर का ओनली बेटा सिविल ब्रांच का है, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप लोग व्हाट्सएप के माध्यम से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मिलते हैं next video, bye all of you. I hope हमारे सारे स्टूडेंट ठीक होंगे।